Hello everyone, welcome to computer teaching career by rakhi choubey। इस वीडियो में हम लोग NEP के कुछ एक इंपॉर्टेंट पॉइंट डिस्कस करेंगे, जैसे कि School Education, स्कूल सिस्टम में क्या चेंजेज आए हैं, प्रीवियस क्या थे और अब क्या चेंजेज आए नई पॉलिसी में। उसके बाद अगेन हम लोग स्कूल का जो सॉरी स्कूल के बाद Higher Education में क्या चेंजेज आए हैं उन सब चीज़ों को देखेंगे। और आफ्टर that teacher के एजुकेशन में क्या चेंजेज आए हैं और Higher Education के कौन कौन से रेगुलेटरी बॉडी मतलब बॉडी है उनके अंदर कौन कौन सा सिस्टम में अब चेंज आया है। तो ये सब कुछ School Education, Higher Education और फिर Teacher Education, इन सबसे रिलेटेड कुछ एक पॉइंट डिस्कस करेंगे, क्योंकि ये एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी ज़रूरी है। ओके, इससे पहले हम लोगों ने NEP का सारा ब्रीफ और History वगैरह, आ, कैसे कौन ऑथराइज्ड पर्सन है, कहाँ से किस किस स्टेज से पास हुआ है, वो सब हम लोगों ने पहले डिस्कस कर रखा है, तो आप लोग वो वीडियो चेकआउट कर लीजिए, वो भी MCQ पर्पज से काफ़ी इंपॉर्टेंट है। Okay, so let's start question number, ये देखिए पहले क्या था, पहले जो प्रीवियस सिस्टम था उसमें क्या होता था कि जो हमारा स्कूल सिस्टम था उसको दो पार्ट में डिवाइड किया गया था। ठीक है, पहले फर्स्ट एज मतलब सिक्स टेन प्लस टू का Model होता था। पहले क्या होता था, टेन प्लस टू का Model होता था। इसमें क्या होता था, जो ये पहला टेन है ये सिक्स टू सिक्सटीन, मतलब पहले क्या होता था सिक्स क्लास से पढ़ाई स्टार्ट होता था और सिक्सटीन ईयर्स तक उनको टेन कंप्लीट करना होता था, टेंथ पास होना होता था। उसके बाद ये जो टू है वो एलेवन ट्वेल्थ होता था स्कूलिंग में, मतलब सीधा क्लास मतलब वन मान लीजिए, वहाँ से सीधा टेंथ तक होता था और फिर उसके बाद सिर्फ एलेवेंथ एंड ट्वेल्थ। अब क्या हुआ है, ये प्रीवियस है और जो न्यू है अब क्या हुआ है, three plus five, five plus three plus three plus four, ये इसको आप फाइव मान लीजिए, ठीक है, और फिर ये हो गया three three and four, five plus three plus three plus four model हो गया है अब, जिसमें जो पहला फाइव है उसको हम लोग फाउंडेशनल मतलब फाउंडेशनल फेज कहेंगे। सेकंड जो थ्री इयर्स है उसमें प्रिपरेटरी होगा, थर्ड जो है उसको मिडिल कहेंगे और फोर्थ जो है उसको सेकेंडरी कहेंगे। बाकी इन सबको एक बार डिटेल में देखते हैं कि कैसे क्या सिस्टम है। देखिए Model क्या कह रहा है हमारा, five plus three plus three plus four है। जो पहला फाइव ईयर रखा गया है उसको हम लोग, ये इंग्लिश मीडियम वाले हैं अगर तो उसको प्री स्कूल कहेंगे, इंग्लिश मीडियम का अगर स्कूल है तो, और अगर वो हिंदी मीडियम का है तो वहाँ पे आंगनवाड़ी और बाल वाटिका कहते हैं। ओके, तो हमें ये कुछ नेम्स भी रखने हैं याद, क्योंकि MCQ मतलब जो क्वेश्चंस बनेंगे उसमें ये नेम्स भी पूछे जा सकते हैं कि किस फेज में इस स्कूल के नेम मिलते हैं। तो ये कौन सा हो गया, फर्स्ट तो फाउंडेशनल है, सेकंड क्या है प्रीपेरेटरी है, थर्ड क्या है मिडिल है एंड फोर्थ क्या है सेकेंडरी फेज है। तो ये हमें चारों फेज याद रखना है पहले। उसके बाद जो फर्स्ट फाउंडेशन है उसमें क्या होता है, देखिए थ्री प्लस टू है, मतलब इस पांच को अगेन डिवाइड किया गया है किसमें, थ्री प्लस टू Model में। ठीक है, अब ये जो पहला थ्री है इसको क्या कहते हैं, प्री स्कूल, आंगनवाड़ी और बाल वाटिका। इसमें सिर्फ थ्री टू सिक्स ईयर के बच्चे आएंगे, मतलब तीन से छः साल के बच्चे आएंगे कहाँ पे, आ, जो पहला थ्री इयर्स है उसमें।
पहले क्या होता था, छः साल से ही पढ़ाई स्टार्ट होता था, अब क्या है थ्री इयर्स के बच्चे की ही पढ़ाई स्टार्ट हो गई है। बट इस फेज में क्या होता है, सिर्फ जो लाइक एक्टिविटीज़ कहते हैं ना, खेल खेल में पढ़ाई, यही तो होता है प्री स्कूल में। तो यहाँ पे क्या है, एक्टिविटीज़ वगैरह के थ्रू पढ़ाना है बच्चे को, ओके। और फिर जब ये थ्री इयर्स का फेज क्रॉस कर जाएगा बच्चा, तीन से छः साल, आफ्टर डेट उसके बाद क्या है कि टू इयर्स का है, जैसे क्लास वन एंड टू में जाएगा। पहले ये तीन साल यहाँ पढ़ेगा आंगनवाड़ी में या प्री स्कूल में, उसके बाद क्लास वन एंड टू को रखा गया है सिक्स टू एट ईयर के स्टूडेंट के लिए, ओके। तो ये था फाइव फाइव के आ, मतलब सब डिवाइड उसको किया गया है थ्री प्लस टू में। अगेन जो फाउंडेशनल फेज है फर्स्ट थ्री ईयर में थ्री टू सिक्स ईयर, और फिर जो नेक्स्ट सेकेंड ईयर है क्लास वन एंड टू के लिए उसमें छः से आठ साल के बच्चे होंगे, ओके। ये क्लियर हो गया। नेक्स्ट देखिए जो अगेन थ्री ईयर है, फाइव प्लस थ्री है, फिर ये मतलब तीन साल, ये जो थ्री होता है ना फाइव थ्री थ्री फोर, ये क्या है, ईयर को रिप्रेजेंट करता है। फिर से ये तीन साल की बात कर रहा है, वन एंड टू तक तो पढ़ लिया, उसके बाद क्या होगा क्लास थ्री टू फाइव, ये तीन साल होगा क्लास थ्री टू फाइव, इसमें एट टू एलेवन ईयर के बच्चे होंगे, ओके। कितने, आठ से ग्यारह साल के बच्चे होंगे। उसके बाद अगेन वो तीन साल का रखा है, कब, सिक्स क्लास टू एट, ठीक है, छः से आठ के बच्चे हैं। इसमें जो एज है वो कितने हैं, एलेवन टू फोर्टीन ईयर। और अब उसके बाद क्या है, फोर ईयर रखा गया है जिसमें क्लास नाइन टू ट्वेल्व के बच्चे होंगे, एज होगा उनका फोर्टीन टू एटीन ईयर। तो ये कुछ जो हमें ये क्लास है ये इम्पोर्टेंट रखना है। और उसके बाद ये जो आ, क्या कहते हैं इसको, एज है, मतलब कौन से फेज में five plus three plus three plus four model में कौन सा क्लास इम्पोर्टेंट है ये हमें याद रखना है। और उसके बाद हमें याद रखना है कौन से ईयर में कौन सा इम्पोर्टेंट है, ये याद रखने की ज़रूरी है। बहुत सारे क्वेश्चंस इससे दिखने को मिलेंगे डेफिनेटली एग्जाम में, तो इस टॉपिक को अच्छे से याद करके रखिएगा, ओके। अब चलिए बात करते हैं थ्योरी वाइज क्या क्या चेंजेज आए, ये तो हमने सीख लिया। इसमें कुछ एक पॉइंट्स मैं बता देती हूँ जो इंपॉर्टेंट है। देखिए जो बोर्ड एग्जाम है, बोर्ड एग्जाम, हाँ ठीक है, बोर्ड एग्जाम से स्टार्ट कर लेते हैं। पहले क्या होता था, एकेडमिक ईयर्स में हर एक साल एग्जाम्स होता था, अभी भी स्टिल वही है, सिर्फ तीन बार ही एग्जाम होंगे। उसके बाद जो बोर्ड एग्जाम है, बोर्ड एग्जाम को एज इट इज रखा गया है, रिप्लेस नहीं किया गया, मतलब नाइन टेंथ एलेवन ट्वेल्थ में बोर्ड होंगे ही होंगे। बट इसमें क्या है, मतलब टेन और ट्वेल्व में बोर्ड होंगे, स्टार्टिंग नाइन टू ट्वेल्व का है, जो लास्ट फोर ईयर दिया है ये बोर्ड का फेज है, ठीक है। बोर्ड एग्जाम को क्या है, रीडिजाइन किया गया है, मतलब वही सेम चीज़ है बट उसको रीडिजाइन कर दिया गया है। रीडिजाइनिंग किस पर्पज से है कि पहले हमें सिर्फ स्कोर कार्ड मिलता था, अब क्या होगा, रिपोर्ट कार्ड मिलेगा। और उस रिपोर्ट कार्ड में आपको एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टर्म यहाँ पे दिखेगा, होलिस्टिक। NEP के अंदर कुछ एक तीन चार पॉइंट्स है जो इंपॉर्टेंट है, जैसे होलिस्टिक रिपोर्ट कार्ड हो गया, ये आपको याद रखना है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो देखिए जो रिपोर्ट कार्ड अब मिलेगा बच्चों को, वो कौन सा रिपोर्ट कार्ड मिलेगा, होलिस्टिक रिपोर्ट कार्ड मिलेगा।
अब इस होलिस्टिक रिपोर्ट कार्ड का अलग अलग नेम भी है, जैसे 360 डिग्री मल्टी डिसिप्लिनरी रिपोर्ट कार्ड भी कह सकते हैं आप और मल्टी डायमेंशनल रिपोर्ट कार्ड भी कह सकते हैं। तो अगर हमें क्वेश्चन में 360 डिग्री मल्टी डिसिप्लिनरी दिखता है तो भी सेम वही चीज़ हुआ, वो होलिस्टिक की ही बात कर रहा है। और अगर मल्टी डायमेंशनल रिपोर्ट कार्ड की आ, कहीं कुछ क्वेश्चन आता है तो वो सेम होलिस्टिक रिपोर्ट कार्ड की ही बात कर रहा है। और ये कौन सा रिपोर्ट कार्ड है जो बच्चों को कब मिलेगा, ये इस फेज में मिलेगा नाइन टू ट्वेल्व, जब बोर्ड एग्जाम्स देंगे उस टाइम जो कार्ड मिलेगा उसको क्या कहेंगे हम लोग, होलिस्टिक रिपोर्ट कार्ड। ओके, अब बात करते हैं, अब जो ये रिपोर्ट कार्ड है इसका स्ट्रक्चर क्या रखा गया है। जो रिपोर्ट कार्ड है उसमें एकेडमिक स्कोर होगा जो अब तक होता आ रहा है, बट अब क्या चेंजेज आए हैं कि इस एकेडमिक स्कोर के साथ स्किल्स भी एडेड होंगे हमारे रिपोर्ट कार्ड में। पहले क्या होता था, पहले का अगर आप रिपोर्ट रिपोर्ट देखते थे जो मार्कशीट होता था तो उसमें सिर्फ हमारा एकेडमिक स्कोर होता था, इससे सिर्फ हम लोग यही पता लगा सकते थे कौन से बच्चे का किस सब्जेक्ट पे कितना कमांड है, कितने मार्क्स है। बट अब क्या है, हमें ये भी पता लग जाएगा कि उस स्टूडेंट का जो एक्स्ट्रा स्किल्स है वो कौन कौन से सब्जेक्ट में है, मतलब कौन कौन से चीज़ों पे उनका कमांड है। ओके, नेक्स्ट है कोडिंग फ्रॉम क्लास सिक्स। अब क्या बात करते हैं, एक नया चीज़ इसमें इम्प्लीमेंट किया गया है कि क्लास सिक्स से क्या है इसमें कोडिंग भी ऐड किया गया है। पहले क्लास फाइव तक, एक मैं चीज़ जो भूल गई वो बता देती हूँ पहले। देखिए क्या है, क्लास फाइव तक मतलब यहाँ से यहाँ बच्चों को क्या किया गया, इसको तो रहने दीजिए, इसमें तो कुछ है नहीं। यहाँ से यहाँ मान लीजिए क्या है, रीजनल लैंग्वेज पे फोकस किया गया है, मेनली रीजनल लैंग्वेज जो उनका मदर लैंग्वेज है, जो लोकल लैंग्वेज है, उसमें पढ़ाई होगा। बट ये मैंडेटरी नहीं है, ये डिपेंड करता है उस स्टेट पे कि कैसा वो इम्प्लीमेंट कर रहा है अपने स्टेट के अंदर एजुकेशन में, उस इंस्टीट्यूट पे, स्कूल्स पे कि वो कैसे उसको इम्प्लीमेंट कर रहे हैं, किस हद तक इम्प्लीमेंट कर रहे हैं, ठीक है। बट फाइव ईयर तक क्या किया गया है, मदर लैंग्वेज पे फोकस किया गया है, जो लोकल लैंग्वेज है वहाँ का। फिर जो क्लास सिक्स टू एट है, यहाँ से क्लास सिक्स से क्या किया गया है, कोडिंग डेवलप किया गया है, मतलब कोडिंग को ऐड किया गया है हमारे कैरिकुलम में। कोडिंग से क्या फ़ायदा होगा, एक्सपीरियंशियल लर्निंग मिलेगी, क्योंकि पहले क्या होता था बच्चों में टेक्नोलॉजी का बहुत ही, मतलब जो टेक्नोलॉजी रिलेटेड स्किल्स है उसकी कमी होती थी। बट अब क्या है, अगर आप टेक्नोलॉजी नहीं सीखते हो तो मॉडर्न में जो एज है उसमें एजुकेशन हमें बहुत लैग कर जाएंगे, हमें डेवलप ही तो करना है, इसीलिए NEP डिज़ाइन ही किया गया है ताकि आपको डेवलप करना है। तो कोडिंग के थ्रू जो टेक्नोलॉजी है, जो नई नई गैजेट्स हैं, कोडिंग वगैरह, वो लोग बच्चे सीख पाएंगे, इम्प्लीमेंट कर पाएंगे, ताकि डे बाय डे जो ये डिजिटल फॉर्म आ रहा है इंडिया के अंदर, वो यहाँ के बच्चे भी अडॉप्ट कर पाए, अवेयरनेस आ पाए। ओके, अगेन जो नेक्स्ट चेंजेज आया है वो क्या आया है, जो पहले मिड डे मील स्कीम चलता था, प्राइवेट स्कूलों में तो नहीं होता ये, बट गवर्नमेंट स्कूलों में होता है।
तो जो मिड डे मील स्कीम चलता था, अब क्या है उसे रिप्लेस किया गया है। मतलब वो तो है ही, मिड डे मील तो मिलेगा ही, उसके साथ उनको ब्रेकफास्ट भी मिलेगा। ये सिर्फ इस वजह से क्योंकि कई जो वीकर सेक्शन के बच्चे हैं, मतलब वो नहीं अफोर्ड कर पाते हैं या फिर किसी भी इशू से नहीं करके आ पा रहे हैं, तो फोकस किया गया है कि वैसे बच्चों का जो मेंटल हेल्थ है, जो उनका हेल्थ इशू है, वो भी हमारे एजुकेशन के अंदर कंसिडर किया गया है। ओके, तो ये कुछ एक पॉइंट्स थे जो बताना ज़रूरी था। अब इसमें देखिए अगेन जो बोर्ड एग्जाम है, बोर्ड एग्जाम में हमने फर्स्ट चेंजेस क्या देखे कि अब होलिस्टिक रिपोर्ट कार्ड मिलेगा। और इस होलिस्टिक में अगेन इसको एक बार एक्सप्लेन करती हूँ मैं। देखिए जो पॉलिसी है ना, अभी नया जो NEP आया है उसका मेन एम क्या है, मेन एम यही है कि रिड्यूस करना चाहता है वो कैरिकुलम, जो भी लोड आ रहा है बच्चों के ऊपर, जो लोड आ रहा है उसको वो क्या करना चाहता है, कम करना चाहता है। इसकी वजह से ही क्या अलाउ किया गया है, क्योंकि पहले क्या होता था सिलेबस का बहुत ज़्यादा बर्डन होता था, सिर्फ पढ़ते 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 कोई स्किल्स डेवलप नहीं होता था। इसलिए अब क्या अलाउ किया गया है, इंटरडिसिप्लिनरी एक्टिविटीज़, मतलब बच्चों के अंदर अलग अलग एक्टिविटीज़ आए। जैसे एग्जाम्पल के तौर पे आप देखिए, मान लीजिए पहले आप साइंस रखते थे, ठीक है, एलेवन ट्वेल्थ में मान लीजिए कोई साइंस का बच्चा है, किसी ने आर्ट्स रख रखा है अलग अलग, तो साइंस के बच्चे को क्या होता था, फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ, या फिर अगर वो बायो लेना चाह रहा है तो बायो होते थे, पीसीएम बी, यही सब होते थे। अब क्या है, अगर कोई साइंस का स्टूडेंट है और वो चाह रहा है कि कोई फैशन स्टडीज़, मॉडलिंग या फिर किसी और भी स्किल्स, प्लम्बर, ऐसा कोई स्किल्स वो अपने में लाना चाहता है, तो इसके साथ वो एक्स्ट्रा स्किल्स ये भी सेलेक्ट करेगा। और रिपोर्ट कार्ड जब बनेगा, मान लीजिए कोई केमिस्ट्री का स्टूडेंट है, वो कोई बेकरी से रिलेटेड, ठीक है, कोई होम वर्क लाइक कि जो क्या कहते हैं इसको, होम रिलेटेड किसी भी काम से सीखना चाहता है, होम साइंस, सॉरी होमवर्क कह दिया था मैंने, तो होम साइंस से रिलेटेड कुछ भी सीखना चाहता है तो वो भी सीख सकता है। अब अलाउ किया गया, पहले ये सब चीज़ें नहीं थी हमारे कैरिकुलम के अंदर। इससे क्या होगा, देखिए इन दोनों को मिला के जो रिपोर्ट कार्ड बनेगा ना, फिजिक्स और केमिस्ट्री को मिला के जो मिलेगा, ये तो हमारे एकेडमिक स्कोर को रिप्रेजेंट कर दिया, और इधर जो स्किल्स को मिला के मिलेगा ये हमारे होलिस्टिक रिपोर्ट कार्ड में आ गया, academic plus skills. I hope समझ गए होंगे आप कि अब होलिस्टिक रिपोर्ट कार्ड जो है वो क्या होता है, ठीक है। चलिए अब बात करते हैं <coughs> सॉरी चलिए अब बात करते हैं किसकी, Higher Education की, ठीक है, कि Higher Education में क्या क्या चेंजेस आए हैं। अब देखिए Higher Education मतलब School Education में हमने क्लास ट्वेल्थ तक को कंसिडर किया है, अब Higher Education के अंदर कंसिडर होगा ग्रेजुएशन लेवल, ठीक है। तो अब ग्रेजुएशन में क्या चेंजेज हुआ है वो देखिए, four year multi disciplinary bachelor degree, जो पहले सीधा हम लोग बोलते थे सिंपल ग्रेजुएट, अब उसको रिप्लेस कर दिया गया है किस नेम से, four year multi disciplinary bachelor degree से। ओके, पहले क्या होता था, मान लीजिए आपने हमने ग्रेजुएशन में एडमिशन लिया, फर्स्ट ईयर करके ही हमने पढ़ाई छोड़ दिया तो हमें कोई सर्टिफिकेट कोई डिग्री नहीं मिलती थी, सेकेंड ईयर करके छोड़ दिया तब भी नहीं मिलती थी, कहीं बैक आ गए पढ़ाई छोड़ दिया तब भी नहीं मिलती थी। थर्ड ईयर हमें कंप्लीट करना होता था, आफ्टर that हमें क्या होता था, बैचलर डिग्री मिलता था। अब क्या सिनेरियो है कि देखिए अगर आपने फर्स्ट ईयर करके छोड़ दिया है, ठीक है, एग्जिट ले रहे हैं आप अपने कोर्स से, तो आपको एक सर्टिफिकेट मिलेगा। अगर आप सेकेंड ईयर करके एग्जिट ले रहे हैं तो आपको डिप्लोमा का सर्टिफिकेट मिलेगा। अगर आप थर्ड ईयर करके छोड़ रहे हैं तो सिंपल जो बैचलर डिग्री होता है वो मिल जाएगा हमें। और अगर हम टोटल फोर्थ ईयर करते हैं तो four year multi disciplinary bachelor degree मिलेगा। ओके, तो ये कुछ एक ग्रेजुएशन में चेंजेज आया है, कहीं ना कहीं ये काफ़ी अच्छा है। अगर आप इस ऑप्शन को पहले ही हमें चूज करना होगा डेफिनेटली ग्रेजुएशन में एडमिशन के टाइमिंग, तो ये चीज़ें अच्छी है कि यहाँ पे स्किल्स ज़्यादा डेवलप होगा। ये डिग्री कहीं ना कहीं हमारे जो टेक्नोलॉजी रिलेटेड या फिर स्किल्स रिलेटेड एक्सपीरियंस आपको अच्छा खासा मिल जाएगा। जॉब यहाँ से काफ़ी अच्छे मिलेंगे हमें, मतलब बाद में आके ये कोर्स वो कोर्स करने की ज़रूरत नहीं है, यहीं से हमारे अंदर स्किल्स डेवलप हो सकता है। नेक्स्ट जो एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इस पे क्वेश्चंस डेफिनेटली बने हुए हैं, हम लोगों ने प्रैक्टिस भी किया है। कौन सा ऐसा कोर्स है जो जो न्यू NEP है, उस न्यू NEP में कौन से कोर्स को इनवैलिड कर दिया गया, मतलब कौन सा कोर्स है ऐसा जिसको बंद कर दिया गया है, तो वो कौन सा कोर्स है, M Phil, master of philosophy. Masters of philosophy को क्या किया गया है, अब डिसकंटिन्यूड कर दिया गया है, इस कोर्स को बंद कर दिया गया है। नेक्स्ट है एक इंपॉर्टेंट, ये काफ़ी इस पे भी क्वेश्चन आ सकते हैं, जो Higher Education है वो किसके द्वारा रेगुलेट किया जाता है, तो वो किसके द्वारा रेगुलेट किया जाता है, HECI के द्वारा। ये पोस्ट याद रखना जरूरी है, HECI, ठीक है। अब जो ये रेगुलेटरी बॉडीज है Higher Education के अंदर, इस पे भी क्वेश्चंस दिखने को मिलेंगे। तो पहले कुछ एक पॉइंट्स इसके बारे में डिस्कस करते हैं, फिर हम लोग इसके बाद Teacher Education पे चलेंगे। ओके, तो चलिए पहले इसको देखिए। जो HECI है, HECI stands for Higher Education Council of India. ये रेगुलेटरी बॉडीज है, ये क्या करेगा, जो हमारे इंडिया के अंदर Higher Education है उसको कंट्रोल करेगा। किसके अंदर है ये, HECI control करेगा। ओके, अब देखिए जो HECI है ये एक टीम बना हुआ है, इसके अंदर काफ़ी सारे लाइक सब टीम्स काम करेंगे, सब पोस्ट हैं, वो कौन से हैं, फर्स्ट है NHERC, ठीक है, सेकंड है NAC, थर्ड है HEGC और फोर्थ है GEC। ये कुछ एक पॉइंट्स हैं जिनका हमें फुल फॉर्म याद होना काफ़ी ज़रूरी है। सीधा सीधा यहाँ से क्वेश्चन बनता है फुल फॉर्म पे। फिर इसका क्या काम है, क्या रोल है हमारे नए पॉलिसी में Higher Education के अंदर, वो भी हमें पढ़ना ज़रूरी है। तो देखिए जो NHERC है, <coughs> पहले हम लोग इसका रोल देखते हैं। जो NHERC है ये क्या इंक्लूड करता है, Teacher Education को। मतलब जो हम लोगों ने बोला अभी नेक्स्ट Teacher Education पढ़ेंगे, टीचर्स के क्या क्वालिफि क्या क्वालिफिकेशन क्राइटेरिया होनी चाहिए, कौन से स्टेट में कैसे टीचर रिक्रूट हो रहे हैं, क्या डेवलपमेंट है टीचर्स के लिए, क्या टेक्नोलॉजी, क्या गैजेट्स, क्या उनको फैमिलियर कराना है, ये सब चीज़ें कौन डील करेगा, NHERC, ठीक है। सेकंड है NAC, एनएसी क्या है? एक मेटा रेगुलेटरी बॉडीज है। मतलब क्या होता है, मेटा बॉडी का मतलब यही होता है कि मान लीजिए कोई टॉप है, ठीक है, मान लीजिए कोई हेड पे पर्सन, कोई हेड पर्सन है, उसके अंदर में जो रेगुलेटरी बॉडी, जो ऑथराइज्ड पर्सन होंगे, जो टॉप हेड पे जो बंदा है वो क्या करेगा, ऑर्डर देगा, कहीं ना कहीं सजेस्ट करेगा, एडवाइस देगा कि ये ऐसे करना है वैसे करना है, और उन चीज़ों को एग्जीक्यूट कौन करेगा, ये मेटा रेगुलेटरी बॉडी, ठीक है। थर्ड है H E G C। H E G C funding और फाइनेंस, जो यूनिवर्सिटीज़ वगैरह, इंस्टीट्यूट्स वगैरह, एजुकेशन से रिलेटेड फंडिंग और फाइनेंस, Higher Education से रिलेटेड फंडिंग और फाइनेंस को कौन डील करेगा, HEGC, okay. फिर है अगेन जीईसी। जीईसी किस पे काम करेगा, designing and framework for higher education. Higher education के लिए क्या डिजाइनिंग मतलब क्या कैरिकुलम में रखना है, किसको हटाना है, बेसिकली कब पेपर होंगे, कब एग्जाम्स वगैरह होंगे, इन सब चीज़ों को कौन डील करेगा, जीईसी। अब देखिए कुछ एक आ, मतलब कुछ एक ये देखिए एनसीटीई, एआईसीटीई, कुछ एक मतलब एजुकेशन रिलेटेड जो पोस्ट है, ये देखिए यूजीसी जो ऑर्गेनाइजेशन है, ये सब क्या करेगा, पहले HEGC के अंदर ही ये सब आते थे। देखिए ये जो एनसीटीई, एआईसीटीई और यूजीसी है ना, ये पहले HEC के अंदर आते थे अब तक जो पुरानी पॉलिसी है उसके अकॉर्डिंग। जो न्यू एजुकेशन सिस्टम आया है उसमें क्या किया गया है, अब इस तीनों को यहाँ से HEG से HEGC से हटा दिया गया है और इनको कहाँ रिप्लेस कर दिया गया है, जीईसी के अंदर। ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस यहाँ से भी बनेंगे, इसलिए ये कुछ एक टर्म्स है, इसको याद रखिए। इसका काम क्या है, कहाँ से किसको हटा के डाला, ये भी याद रखना है, ठीक है। तो अब देखिए जीईसी के अंदर इसको यहाँ से HEG से HEGC से रिप्लेस करके जीईसी के अंदर डाल दिया गया है इनको, और ये काम करते हैं, मतलब यहाँ पे एज अ पीएसएसबी काम करेगा। पीएसएसबी क्या होता है वो देखिए, प्रोफेशनल स्टैंडर्ड सेटिंग बॉडी, मतलब एज अ सेटर इन सबको काम करना है, बट ये सब कहाँ डील होंगे अब, जीईसी के अंदर, HEGC के अंदर अब ये नहीं होंगे। तो ये कुछ Higher Education से रिलेटेड पॉइंट्स थे। अब देखिए एक नया एंट्री हुआ है एनटीए का, हालांकि ये थोड़ा पुराना है, मतलब नया आया ही है, अभी सारे एग्जाम्स नहीं कंडक्ट कर पा रहा है, बट एनटीए स्पेशली किसके लिए बनाया गया है, जो एंट्रांस एग्जाम होंगे उसको कंडक्ट करने के लिए, ठीक है। किसको, सिर्फ एंट्रांस एग्जाम कंडक्ट करने के लिए। बट अब जितने भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स होंगे, सारे कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स के साथ कौन डील करेगा, एनटीए, नेशनल टेस्टिंग एजेंसी। सिर्फ और सिर्फ ये एनटीए एग्जाम्स को कंडक्ट कराने के लिए ही इंडिया के अंदर इसको बनाया गया, डिजाइन किया गया, ओके। अब तो ये बात हो गया स्कूल और हायर की। अब बात करते हैं इंडिया के अंदर इंटरनेशनल एजुकेशन का क्या रोल है, कैसे इंडिया के जो एजुकेशन है उसको हम लोग इंटरनेशनलाइज वे पे कैसे पढ़ेंगे। तो NEP का पर्पस ही यही है कि इंटरनेशनलाइज कर सकते हैं हम लोग एजुकेशन को इंडिया में। पहले ये अलाउ नहीं था, अब अलाउ किया गया है। जो फॉरेन यूनिवर्सिटीज़ हैं वो क्या कर सकते हैं, अपने कैंपस को सेटअप कर सकते हैं कहाँ पे, हमारे इंडिया के अंदर। कहीं ना कहीं इससे काफ़ी बहुत बड़ा इंप्रूवमेंट होगा, बहुत चेंजेस आएंगे हमारे एजुकेशन पॉलिसीज़ में, जो बच्चे अफोर्ड नहीं करते थे, इतनी दूर जाके उनको पढ़ना होता था, बहुत सारे बच्चे तो सोच ही नहीं सकते थे, अब वो फैसिलिटीज़ हमें इंडिया के अंदर देखने को मिलेगा, तो ये काफ़ी अच्छी चीज़ है। ओके, अब चलिए टीचर्स एजुकेशन की बात करते हैं। Teacher Education की जैसे ही बात होती है तो आप सब अवेयर होंगे इस चीज़ से। पहले जो होता था एज अ टीचर आप बन गए हो, बस आ रहे हो, काम करो या ना करो, सैलरी मिल जाती थी। अब वैसे टीचर का जो टेक्नोलॉजी, जो गैजेट्स के साथ अपने आप को इम्प्रूव नहीं कर रहे हैं, वैसे टीचर इस डिजिटल वर्ल्ड में नहीं सर्वाइव कर पाएंगे। देखिए आज मैं आप लोगों को पढ़ा रही हूँ, अपना मैसेज मैं आप लोगों तक पहुँचा रही हूँ, आप लोग पढ़ पा रहे हैं, तो कहीं ना कहीं इस टेक्नोलॉजी के यूज़ से ही तो हर एक टीचर को अब ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पे, डिजिटल प्लेटफॉर्म पे या फिर जो नई नई टेक्नोलॉजीज है उनसे अवेयर होना होगा, अपने आप को अपग्रेड करना ही करना होगा, अदरवाइज वो सर्वाइव नहीं कर पाएंगे इस वर्ल्ड में, मतलब इस वर्ल्ड में, इस डिजिटल वर्ल्ड में। ओके, और सेकंड जो मेन चेंजेस आया है वो क्या है, टू बिकम अ टीचर, अभी मतलब अब क्या है, टीचर बनने के लिए आपको four year BEd degree is minimum requirement needed by two zero three zero. चार साल का बीएड डिग्री आपको मिनिमम रिक्वायरमेंट रखा गया है, बट इसका टारगेट क्या है, दो हज़ार तीस से ये फॉलो होना स्टार्ट होगा, तब तक ये टाइम दिया गया है इसको कैरिकुलम में लाने के लिए। ओके, मैंने कम्युनिटी पे पोस्ट किया था एक क्वेश्चन कि किसने फोकस, मतलब किसने ये स्टेटमेंट कहा है, how to think rather than what to think. ये NEP के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है कि आ, पहले तो इसका आंसर मैं बता देती हूँ कि इसको किसने स्टेट किया है, किसके द्वारा ये लाइंस कहे गए हैं। तो हमारे प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जी के द्वारा द्वारा ये स्टेटमेंट दिया गया है जिस दिन ये पॉलिसी लॉन्च हुई थी। और कहने का मतलब यही है कि कोई मैटर नहीं करता आप क्या सोचते हो, ठीक है, आप चीज़ें क्या करना चाहते हो ये मैटर नहीं करता, आप किस तरीके से करना चाहते हो, किस तरीके से आप किसी चीज़ को सोचते हो, किस तरीके से आप करते हो, वो आपके डेवलपमेंट में बहुत ज़्यादा इफेक्टफुल होता है, ठीक है। तो यही कुछ एक पॉइंट्स थे जो इम्पोर्टेंट है NEP के लिए। बाकी जो फुल फॉर्म्स हैं, अब एक वीडियो और लाऊंगी मैं डिटेल में, जिसमें हम लोग सारे फुल फॉर्म्स, जीडीपी, जो पीटीआर रेशियो वगैरह था उनसे रिलेटेड और फंडामेंटल राइट से रिलेटेड क्वेश्चंस उसमें डिस्कस करेंगे। ओके, कोई भी क्वेरी है तो आप लोग कमेंट कर दीजिए और MCQ series को फॉलो कीजिए, वो काफ़ी हेल्पफुल होगा। कहीं ना कहीं उससे ना सारे प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस ही आएंगे, किसी ना किसी टीचिंग exams में ही आए हुए हैं और टीचिंग exams किसी स्टेट का हो सेंट्रल का हो ज़्यादा डिफर नहीं होता है। तो MCQ series प्लीज़ फॉलो कीजिए, वो बहुत हेल्पफुल होगा, बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल होगा। इससे हमारी हमें हमारी एबिलिटी भी पता चलेगी। और आप लोग जब भी MCQ series देखते हैं तो ट्राई कीजिए कि आप खुद अटेम्प्ट कर पाएँ उसे और हमें बताइए कि एक बार आपके टेन में कितने आ पाए। Okay, thank you.